हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश यादव Active Academy पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आपने देखा, संख्या पद्धति की सीरीज चला रखी है आपने, जिसका सेकंड क्लास है और इस क्लास में वही क्वेश्चन ले रखे हैं जो आरपीएफ में आए हुए हैं। तो number system की अगर आपको प्रैक्टिस करनी है संख्या पद्धति की, तो साथ बने हुए रहे और जितने आपके दोस्त हैं उन सभी को साथ भी वीडियो को शेयर करें, उन्हें भी बताएं। और मैं इतने क्वेश्चन आपको करवाता नहीं कि भी आपका एक घंटा खराब हो, डेढ़ घंटा, दो घंटा खराब हो डेली का। इतने क्वेश्चन होते हैं, आप मात्र 10-15 मिनट में आप सभी क्वेश्चनों को आराम से मेरे साथ साथ हल कर सकते हो। तो देखिए पहले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। यदि 11 अंकों की संख्या दे रखी है कोई, जहां k is not equal p, यानी k और p equal नहीं है, तो 72 से विभाज्य 72 से। तो डिविजिबिलिटी रूल पिछले वीडियो में बता रखे हैं, अगर आपने नहीं पढ़ रखे तो इसकी वीडियो भी डाल रखी है number system के नाम से, डिटेल में पूरी चीजें समझा रखी है उसमें। पर मैं उम्मीद करता हूं अब आप एग्जाम देंगे तो इतना तो पढ़ ही लिया होगा। तो इसके फैक्टर बनते हैं 9 और 8। तो डिविजिबिलिटी चेक करेंगे 9 की और 8 की, दोनों की करनी है। तो यहां पर देखो पीछे के पहले 8 वाली चेक करेंगे, क्योंकि 8 का नियम होता है पीछे के 3 अंकों में 8 का पूरा पूरा भाग जाना चाहिए। तो यहां पर मैं कम से कम ये मान लूं कि यहाँ 0 भी होता तो देखो ऐसे करते, 8 छंगे 48, कितने रिमाइंडर रह गए 2, 2 के साथ कितना लगाए 6। अब यहाँ अगर 1 होता तो कितना रिमाइंडर रहता 3, अगर यहाँ पर 2 रहता तो कितना रहता 4, और यहाँ पर अगर 3 लिखते तो कितना रिमाइंडर रहता 5, यानी 56 बनता। तो आठ सात छप्पन, इन के की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 3 आ गई। के की वैल्यू कितनी आ गई 3 आ गई, के की वैल्यू 3 आ गई। तो यहां पर 3 रखेंगे। उसके बाद आप 9 से डिविजिबिलिटी में मैंने बता रखा है कि जहां पर 9 बन जाए उसको हटा दो, या 9 का कोई मल्टीपल बने उसे हटा दे। तो 6 और 3 9, इसको हटा दो, 5 और 4 9, इसे हटा दे, तो क्या बच गया 8 और 5 13, 13 और 5 18, ये भी हट गया। 8 और 8 16, 16 में कितना जोड़े, पी की जगह कितना रख दे 2। तो हो सकता है 2 डिजिट भी रखी जाए कोई, तो आप दोनों ही केस पर ध्यान रखना है आपको। तो अभी तो 2 रखा जा रहा है यहाँ पर, तो पी की वैल्यू अगर 2 रख दे तो 3 तिया 9 और 2 दूनी 4, इक्वल भी नहीं है ना, K is not equal P, तो 3 तिया 9, 2 दूनी 4, 9 और 4 13। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो 13 आंसर सही होगा।
ठीक है, तो डिविजिबिलिटी रूल आपने पिछले वीडियो में भी पढ़े हैं। अगर बेसिक से आपने कहीं क्लास नहीं ले रखी तो क्लास भी हमने अपने चैनल पर डाल रखी है। आप जब भी playlist खोलोगे या फिर जो फर्स्ट के जो वीडियो डले हुए हैं उनमें number system की पाँच छह क्लास डाल रखी है, तो उसमें दो क्लास डिविजिबिलिटी की आपको मिलेंगी, आप उनको देखना और फिर इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करना। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नौ अंकों वाली कोई संख्या है वो बहत्तर से विभाज्य है, तो three x minus two y, तो इसमें भी वही नाइन और एट, नौ और आठ का डिविजिबिलिटी रूल चेक करना है ना। ऐसे फैक्टर तोड़ना इसके जो प्राइम नंबर की पावर बने कुछ ना कुछ। तो पहले आठ का चेक करेंगे, लास्ट में कितना रखे देखो y की जगह, उसमें देखो y की जगह सही रखा था ना अपन ने, के था, के की जगह तीन, ठीक है। इसमें देखो y की जगह कितना रखे, तो आठ नौ बहत्तर, छह आठ आठ चौसठ होते हैं हमें पता है, तो y का मान कितना रख दे चार, और y अगर चार रखोगे तो नौ से डिविजिबिलिटी छह और तीन नौ, और देखें ध्यान से आठ और सात पंद्रह और तीन अठारह, y की जगह चार है, आठ और चार बारह, बारह में कितना ऐड करें कि नौ का भाग चला जाए, छह ऐड करें छह, तो x का मान कितना आ गया छह, तो छह तिया अठारह और आठ माइनस करोगे तो आंसर कितना जाएगा आपका दस, राइट आंसर होगा। चेक करो एक बार इसको, चलो ठीक है, देख लिया सभी ने, कोई प्रॉब्लम? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एक छोटे से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। पूर्ण वर्ग संख्या देखनी है जो सत्ताईस से चौवन से और बहत्तर से विभाजित हो। तो मेथड क्या है, ये तो क्लास में आपको पढ़ा रखा है, लेकिन एग्जाम में कैसे हल करने हैं वही डिविजिबिलिटी रूल लगाओ। भाई सारे नंबर कैसे हैं, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, है या नहीं है वो बात भी छोड़ो, पहले ये देख लो कि भाई नाइन का फैक्टर कहीं मिल जाए तो सबसे पहले नाइन थ्री एट और इलेवन ये चेक करना, तो नाइन का मिले तो सबसे सरल होता है। तो देखो नाइन से डिविजिबल वो नंबर होगा जिसके अंकों का योग नौ हो या नौ जोड़ बन जाए, उसको हटा दो, एक शेष रह गए, तो इसमें नौ का भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा। अब जब नौ का ही नहीं गया तो सत्ताईस का तो मतलब ही नहीं है भाई। किसी संख्या के अगर फैक्टर का भाग नहीं जाए तो उस संख्या का तो जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। यहां देखो छह और पांच ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, इसमें भी नहीं जाएगा नौ का भाग, तो नौ का नहीं गया तो सत्ताईस का भी नहीं जाएगा, और सत्ताईस का ही नहीं गया तो बाकी का जाए ना जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, सबका जाना चाहिए। अगर सत्ताईस का चला जाए तो देखेंगे चौवन का और बहत्तर का किसका नहीं जाता किसका जाता है, फिर परफेक्ट स्क्वायर नंबर चेक करेंगे। तो इतना बड़ा कुछ काम नहीं इसमें। देखो ये नौ कट गया, छह तीन नौ कट गया, एक, इसमें तीन ऑप्शन जैसे हैं जिसमें नौ का भाग नहीं जा रहा, एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें नौ का भाग जा रहा है, तो यही आंसर है, कंफर्म बात हो गई है। तो अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नौ से विभाजित करने पर शेषफल क्या आएगा? भाग देकर शेष निकाल लो, इससे सरल क्या है, फिर भाग दे इसमें नौ का शेष, ऐसे नहीं करना। देखो डिजिटल सम, डिजिट सम कर लो, या फिर जहां नौ बन रहा है उसको हटा दो, तो बच गया कितना, एक। तो इस नंबर को अगर नौ से डिवाइड करोगे तो शेषफल कितना आएगा, एक आएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बारह से विभाजक कौन सी संख्या है? तो बारह में देखो किस किस के फैक्टर है, चार गुणा तीन, तो तीन वाला, चार वाला तो आसान होता है, पीछे के दो नंबर में चेक कर लो किसमें चार चार का भाग जाएगा, किसमें नहीं जाएगा, इसमें तो नहीं जाएगा। तीन का चेक करो, अब तीन का, भाई नौ में तीन का भाग चला जाएगा, छह में आठ तीन ग्यारह में नहीं जाएगा, ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। चार दो छह तीन आठ बच गए, इसमें तीन का भाग नहीं जाएगा, तो यही राइट ऑप्शन हो गया, चेक करने की आवश्यकता ही नहीं, करना चाहो तुम कर लेना। अगला क्वेश्चन, पंद्रह से विभाज्य है, तो इसमें देखो वही बात है, तीन और पांच के फैक्टर है, तो पांच वाला तो ऑप्शन चेक करने की आवश्यकता नहीं है, वो सब में देगा एग्जामिनर, है ना। इतना तो कोई भाई ऐसा तो है नहीं कि आप छोटे क्लास के बच्चे हो, इतनी सरल चीजें नहीं मिलेंगी आपको। तीन का चेक करना, इसमें भी देखो छह और तीन नौ, सात और पांच बारह, चार बच गए, चार में तीन का भाग नहीं जाता, सात पांच बारह, तीन आठ बच गए, आठ में भाग नहीं जाता तीन का, सात पांच बारह, तीन में चला गया यार, इनमें चला गया, तो बी इज राइट ऑप्शन, ये भी गलत होगा, आप चेक कर लेना इसको। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते, बारह से विभाज्य है, वही बात है, तीन का चेक करो और चार का चेक करो, लास्ट के दो नंबर में चार का भाग जा रहा है, नहीं, इसमें भी नहीं जा रहा, इसमें भी चार का भाग है, नहीं जा रहा, तो ये एक ही बच गया, ये तो फिर यही आंसर है। अगले क्वेश्चन क्या होता है, चार का डिविजिबिलिटी रूल, लास्ट के दो डिजिट में भाग देना है बस केवल, और देख लो पूरा पूरा चला जाए तो पूरी संख्या में जाएगा, वरना नहीं जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, यह भी किया था वैसा ही है, तो ये आपके लिए छोड़ देता हूं मैं, खुद करो इसको और बताओ आंसर क्या आएगा।
ठीक है, कोई समस्या हो तो बता सकते हो कमेंट करके, आएगी नहीं पर इसमें। किसी संख्या को चौवन से भाग करने पर उन्नीस शेष रहता है, ये बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट है, बहुत से क्वेश्चन आते हैं इस पर। अब सत्ताईस का भाग दे तो शेषफल कितना आएगा? तो चौवन का भाग दिया तो उन्नीस शेष रह गया, जब चौवन का भाग चला गया तो चौवन का ही तो फैक्टर है सत्ताईस, तो सत्ताईस का भी चला जाएगा। तो उन्नीस शेषफल सत्ताईस से बड़ा है छोटा है? छोटा है, तो ये उन्नीस ही शेष रह जाएगा। अगर देखो इसकी जगह से पूछ लेता नौ से भाग देने पर छह से देने पर, तो अगर नौ से देने पर तो उन्नीस में नौ का भाग फिर चला जाता दो बार, तो उन्नीस दूनी अठारह, एक शेष बच जाता। तो इसका ही फैक्टर है सत्ताईस, तो जब चौवन का ही चला गया तो सत्ताईस का भी उस संख्या में भाग जाएगा और उन्नीस ही क्या बच जाएगा, शेष बच जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नौ सौ इक्यासी अनुगामी शून्य, इक्यासी नहीं हो गए, फैक्टोरियल होगा अभी, बार बार पीपीटी मिस्टेक एक ही चीज पर। तो ये देखो फैक्टोरियल है, इसका अर्थ है एक से लेकर अठानवे तक गुणा, चार पांच ऐसे करके अठानवे तक गुणा। तो देखो पांच निकालने के लिए बता रखा है, लगातार संख्या गुणनफल में हो, वैसे तो क्या है दो और पांच के फैक्टर देखने होते हैं, लगातार संख्या गुणनफल में हो तो पांच के फैक्टर देख लेते हैं। कैसे देखते हैं, पांच का भाग दे कितनी बार जाएगा, पांच एकम पांच, पांच पता उन्नीस बार जाएगा। फिर पांच का दे पांच तिया पंद्रह, रिमाइंडर रह जाए उसको भूल जाते हैं, फिर पांच का नहीं जाएगा। तो जिस संख्या पे भाग दे रहे हैं उसको तो छोड़ देंगे और जो बच गए अपने पास इनको जोड़ लेंगे। तो उन्नीस और तीन कितने हो गए, बाईस, तो इसके गुणनफल में बाईस शून्य आएंगे, बाईस, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। Thanks for watching. तो धन्यवाद आप सभी का साथ बने रहने के लिए। इसी तरह डेली हमारे साथ जुड़ते रहिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नए हैं चैनल पर वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करें और लाइक्स का बटन जरूर दबा दें। ठीक है, उसका कलर चेंज होगा, देखो दबाओगे तो ऐसे कलर का हो जाएगा वो। ठीक है, तो मिलते हैं अगली क्लास में।